नमस्कार, मैं हूँ दिव्या तिवारी। आप देख रहे हैं first India News और TV9 ग्रुप ने अपने नए national Hindi news channel Bharatvarsh की शुरुआत 31 मार्च को की है। इस मौके पर TV9 भारतवर्ष ने राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया और TV9 भारतवर्ष के इस कार्यक्रम में पीएम नरेंद्र मोदी और अमित शाह समेत कई सियासी दिग्गज दिखे। इस मौके पर First India News के चैनल हेड जगदीश चंद्र ने भी शिरकत की। आपको बता दें कि TV9 के सीईओ रवि प्रकाश हैं और न्यूज डायरेक्टर हेमंत शर्मा हैं। ग्रुप एडिटर जाने माने पत्रकार और फिल्म डायरेक्टर विनोद कापड़ी हैं। वहीं भारतवर्ष के कंसल्टिंग एडिटर अपने तीखे तेवर की वजह से जाने जाने वाले अजीत अंजुम हैं। TV9 भारतवर्ष के सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खास मेहमान रहे और चैनल की लॉन्चिंग पर PM मोदी ने बधाई देते हुए कहा, क्या कुछ आइए आपको ये भी सुनवा देते हैं।
मुझे विश्वास है कि ये नया प्रयोग औरों को भी उस दिशा में जाने के लिए शायद मजबूर करें। अगर आप सफल हो गए तो देश की बहुत बड़ी सेवा होगी, ऐसा मेरा मत है। बीते पाँच वर्षों में हमारी सरकार ने भी कुछ इसी तरह प्रयास किए हैं और इन प्रयासों में मुझे क्या-क्या झेलना पड़ा है वो आप अगर बारीकी से देखेंगे तो पता चल जाएगा। हम भी केंद्र सरकार की योजनाओं को विज्ञान भवन और हैदराबाद हाउस से निकालकर देश के अलग-अलग राज्यों तक ले गए हैं। पहले क्या होता था, सब कुछ विज्ञान भवन में, एक दिन में तीन-तीन बार प्रधानमंत्री विज्ञान भवन में अलग-अलग कार्यक्रम लॉन्च करते थे, यही होता था। और आप लोग लगे रहते थे, दिखाते रहते थे दुनिया को, और देश उसी से चलता था। कोई भी दुनिया का राष्ट्राध्यक्ष आता था तो भी दिल्ली में ही, सब कुछ दिल्ली में। हमने इस व्यवस्था को बदलने का भरसक प्रयास किया। अगर हमने उज्ज्वला योजना शुरू की तो उत्तर प्रदेश के बलिया में जाकर के की, सुरक्षा बीमा योजना शुरू की तो हमने कोलकाता में जाकर की, हैंडीक्राफ्ट से जुड़ी अनेक योजनाएँ हमने शुरू की तो चेन्नई में शुरू की, आवास योजना हमने शुरू की तो आगरा से शुरू की, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अभियान चलाया तो हमने पानीपत से चलाया, हरियाणा से चलाया। ऐसी बहुत सी मैं बता सकता हूं आपको, शायद हिंदुस्तान का कोई राज्य ऐसा नहीं होगा कि जहां जाकर के भारत सरकार ने अपना महत्वपूर्ण कार्यक्रम वहां से न किया हो, ताकि उसका भी देश की बदलाव में उतना ही इंपॉर्टेंस है, इतना ही पार्टनरशिप है। सब दिल्ली नहीं है। और ये इसके पीछे सोच यही थी कि जिस सीमा में सरकार को बांध दिया गया है उसे तोड़ना पड़ेगा, इन दीवारों को तोड़ना पड़ेगा, इन सोच को तोड़ना पड़ेगा, उसे गांव में रहने वालों तक, कस्बों में रहने वालों तक, भारतवर्ष तक ले जाया जाएगा। साथियों, हमारी सरकार जिस सोच के साथ, जिस विजन के साथ काम कर रही है, ये देश ने बीते पाँच वर्षों में अनुभव किए हैं।
भारत की ग्लोबल स्टैंडिंग पांच वर्ष पहले कहां थी और आज कहां है, इसकी तुलना आप अगर करके देख लीजिए, अंतर स्पष्ट हो जाएगा। पांच वर्ष पहले तक क्या होता था, हम कुछ भी करते थे, दुनिया भर से हम पर सवाल जवाब शुरू हो जाते थे। दुनिया के देश रूल बनाते थे और हम फॉलो करने के लिए मजबूर हो जाते थे। आज क्या है? आज हमारा देश दुनिया के रूल बनाने में अहम भूमिका निभाने की तरफ बढ़ रहा है। चाहे पर्यावरण से जुड़ा मामला हो, आर्थिक अपराध और भ्रष्टाचार से जुड़ा मामला हो, आतंकवाद से जुड़ा मामला हो, या फिर मिसाइल टेक्नोलॉजी और दूसरी तकनीक से जुड़ा मामला। आज जब अपने सेल्फ डिफेंस के लिए हम सीमा पार कर आतंकियों को घुसकर मारते हैं तो पूरी दुनिया हमारे साथ खड़ी हो जाती है। क्या पांच वर्ष पहले ये कल्पना कोई कर सकता है? आज संयुक्त राष्ट्र में भारत के साथ पूरी दुनिया एक सुर में खड़ी हो जाती है। जो मंच कभी पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा को प्रमोट करने के माध्यम बनते थे, वहां आज भारत की आवाज गूंज रही है। कोई कल्पना कर सकता है कि दुनिया में जब गांधी के 150 मना रहे हैं, दुनिया के करीब 150 देश, उनके top most singer and musicians वो वैष्णव जन तो तेने रे कहिए गाते हो। गांधी के जाने के बाद शताब्दी भी मनाई गई थी, सवा सौ साल भी मनाए गए थे। अब जब डेढ़ सौ मना रहे हैं तो पूरे विश्व को जोड़ने का सामर्थ्य आज हिंदुस्तान रख सकता है। साथियों, ये सब कुछ सिर्फ मोदी की वजह से हो रहा हो ऐसा बिल्कुल नहीं है, और न ही मोदी कभी ऐसा दावा करता है। मोदी एक निमित्त है, एक माध्यम है। ये शक्ति भारतवर्ष के 130 करोड़ देशवासियों की है। मोदी ने तो सिर्फ इतना किया है कि राष्ट्रहित के लिए जो भी फैसले जरूरी है उनको समय पर बिना किसी दबाव में आए लिया है। अब एसैट परीक्षण का काम मामला ही लीजिए। हमारे पास एक क्षमता कब से थी, ये हमारे तमाम वैज्ञानिक बता चुके हैं। तो फिर कमी कहां थी, किस स्तर पर थी? कमी थी राजनीतिक इच्छा शक्ति की, निर्णय लेने वाले नेतृत्व की। साथियों, जो लोग अपनी सरकार में इस महत्वपूर्ण परीक्षण पर फैसला नहीं ले और न ले पाए, आज वो इस टेस्ट पर भी सवाल उठा रहे हैं। ये बड़ी गजब की स्थिति है जी। साथियों, अंतरिक्ष हमारी रोजमर्रा के जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। आज मोबाइल फोन से लेकर खेत, किसान, मछुआरे के जीवन तक की करीब करीब हर गतिविधि अंतरिक्ष से कंट्रोल होती है। आप अपने चैलेंज की कल्पना बिना सैटेलाइट के करके देखिए तो तुरंत समझ में आ जाएगा कि सैटेलाइट की ताकत क्या होती है। हमने एक बहुत बड़े निवेश अंतरिक्ष में किए हैं। चौथी औद्योगिक क्रांति में स्पेस पावर का बहुत बड़ा रोल रहने वाला है। जब इतना बड़ा स्टेक हमारा अंतरिक्ष में है तो क्या किसी बुरी स्थिति के निपटने के लिए, किसी आपातकाल से निपटने के लिए हमें इंतजाम भी ना करें? क्या हम वैसी ही स्थिति में रहें जैसे 1962 में पाए गए थे? साथियों, हमारे विरोधियों की सोच में अलग, हम एक स्पष्ट विजन के साथ हम काम कर रहे हैं। कंफ्यूजन नहीं, कमिटमेंट के साथ काम कर रहे हैं। साथियों, काले धन के खिलाफ एसआईटी बनाने के आदेश को पहले की सरकार तीन साल तक टालती रही थी। हमारी सरकार, हमने आते ही अपनी पहली कैबिनेट में एसआईटी बनाने का निर्णय लिया। ये हमारी नीयत थी। सबको पता था विदेश में काला धन जमा कराने वाले, काला धन से संपत्ति खरीदने, दूसरे देशों से रूट कराकर वहां से काला धन वापस लाने का खेल कैसे चल रहा था। छोटी मोटी कार्रवाई करके, कुछ देशों से कमजोर समझौते करके पहले की सरकार हाथ पर हाथ रखकर बैठ गई थी और यही उनकी नीयत थी। हमारी सरकार ने विदेश में जमा हो रहे काले धन को रोकने के लिए कड़ा कानून बनाया। ये जो आज विदेश में भी आसानी से संपत्तियां जब्त हो रही हैं, वो इसी कानून की वजह से है।
मॉरिशस जैसे तमाम देशों के साथ हमने समझौतों को रीनेगोशिएट किया, भारत को मिलने वाली जानकारी का दायरा बढ़ाया। अब तो इस साल से हमें स्विट्जरलैंड से भी रियल टाइम जानकारी मिलना शुरू हो जाएगी। साथियों, काले धन पर कड़ी कार्रवाई के साथ ही हमने इस बात पर भी जोर दिया कि जिस तरह के घोटाले पहले होते थे उन घोटालों की पुनरावृत्ति न हो पाए। बीते पांच वर्षों में हमारी सरकार ने, रिजर्व बैंक ने और देश के पब्लिक प्राइवेट बैंकों ने मिलकर देश को फोन बैंकिंग घोटाले से उबारा है। अब कोई बैंकों का पैसा लेकर बैठ नहीं सकता। भारत ने एक आईबीसी यानी इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तौर पर ऐसा कानून बनाया है जिसके बाद अब ये सुनिश्चित हुआ है कि अगर बैंक से कर्ज लिया है तो लौटाना ही पड़ेगा। अब ये नहीं होगा कि एक कंपनी को दिवालिया घोषित करके कोई बाकी कंपनियों के पैसे पर आराम करे, मौज करे। ऐसी नीयत रखने वालों को अब अपनी सारी कंपनियों से, अपनी सारी संपत्ति से हाथ धोना पड़ेगा। और आपने देखा है, ये बातें मीडिया में दिखती नहीं है, कईयों को हाथ धोना पड़ा है। करोड़पति आज रोडपति बन गए हैं इस कानून के कारण, क्योंकि बैंकों से रुपये लेकर के मौज कर रहे थे। और ये काम करने की हिम्मत इस सरकार ने दिखाई है। साथियों, आईबीसी आईबीसी बने अभी ठीक से दो ढाई साल भी नहीं हुए हैं, लेकिन इसकी वजह से अब तक बैंकों और देनदारों के तीन लाख करोड़ रुपए की वापसी सुनिश्चित हो गई है। ये तीन लाख करोड़ वापिस आए, उसकी तरफ भी आप लोगों की नजर रहनी चाहिए। सच्चाई ये है कि जिनको दशकों तक सत्ता में रहने का अवसर मिला, वो विपक्ष के नाते भी पूरी तरह गैर जिम्मेवार पूर्व सिद्ध हुए, विफल हुए हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा पर जिस तरह के उनके बयान आ रहे हैं, वो अपने भी देखे और सुने हैं। लोगों में गुस्सा है कि जिस बात पर देश को गर्व होता है उस पर विपक्ष को तकलीफ क्यों होती है। लोगों में गुस्सा है कि सपूतों सपूतों के शौर्य का सबूत क्यों मांगा जा रहा है। लोगों में गुस्सा है कि हिंदुस्तान के हित के बजाय पाकिस्तान के पक्ष की बातें विपक्ष क्यों करता है। जमीन से कटे हुए लोग इस गुस्से को नहीं समझ पाएंगे, इसलिए वो नकारात्मकता फैलाने में, झूठ बोलने में लगे हैं। साथियों, देश हो, पक्ष हो या विपक्ष, या फिर कोई मीडिया संस्थान नकारात्मकता फैलाकर, भ्रम फैलाकर आगे नहीं बढ़ सकता। भारतवर्ष की खबरों में भी सकारात्मकता पर जोर दिया जाए। आपका चैनल अपने लक्ष्य न हटे, इसी कामना के साथ मैं मेरी बात समाप्त करता हूं। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हुए और मुझे यहां आपके बीच आने का अवसर दिया, इसके लिए धन्यवाद करते हुए मेरी बात को विराम देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
TV9 भारतवर्ष के सम्मेलन में PM मोदी के बाद बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह भी पहुंचे और जहां उन्होंने सबसे पहले चैनल को बधाई दी और उसके बाद एक-एक सवाल का बड़े ही बेबाकी से जवाब दिया। आइए सुनते हैं क्या कुछ कहा इस दौरान अमित शाह ने।
नरेंद्र मोदी और अमित शाह, आप आज पार्टी के जिस तरह से सर्वो सर्वा हैं, 2024 में पीएम की दावेदार जो होंगे हम उनसे इस वक्त रूबरू हैं।
देखिए, मैं कम से कम इस भ्रांति में नहीं हूं। पार्टी में बहुत सारे ढेर सारे लोग मुझसे सीनियर हैं और मैं उनका सम्मान करता हूं। और इस प्रकार के फैसले ना कोई एंकर कर सकता है, ना कोई व्यूअर कर सकता है, ये देश की जनता ने करने होते हैं।
फैसला नहीं कर रहे हैं जो एक
जहां तक मेरा सवाल है, पार्टी ने मुझे पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया है, मेरे जैसे कार्यकर्ता के लिए बहुत बड़ा पद है और मैं पूर्ण रूप से उससे संतुष्ट हूं।
किन राज्यों में आपको लग रहा है कि सबसे ज्यादा जो है वो महत्वपूर्ण होंगे?
देखिए, आंकड़ों के बारे में बताने का मुझे लगता है अभी समय नहीं हुआ है, ना कोई बता सकता है, क्योंकि चुनाव अभी बहुत शुरुआती दौर पर है। मगर जो मूड जनता का दिखाई दे पड़ता है, इसमें इतना स्पष्ट है कि 2014 से बड़े बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है और मोदी जी फिर से एनडीए गवर्नमेंट के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं।
तो सर 300 के पार।
देखिए, आंकड़ों के बारे में आप कितना भी मुझे कहलवा दे, अभी कहने का कोई स्टेज नहीं आया है।
2014 में तो आंकड़े आ रहे थे, आंकड़े तो दिए जा रहे थे इसके पहले भी पार्टी की तरफ से,
अब इसका एक समय होता है, बहुत शुरुआती चुनाव अभी चल रहा है।
लेकिन 2014 से ज्यादा आंकड़े आएंगे आप जो कह रहे हैं, अब कहां से आएंगे सर? थोड़ा अगर ईमानदारी से अगर हमें बता सके किन राज्यों में आपको लग रहा है?
भारत में से ही आएंगे, मैं नहीं मानता बाहर क्या यहाँ काउंटिंग होता है।
नहीं नहीं सर, वो एजेंडे को सुनकर तो शायद लगता होगा कि बाहर से आ रहे हो, लेकिन जो राज्य हैं, आप जैसे उत्तर प्रदेश में सर, आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट हैं कि वहां आपकी मतलब जो 70 से ज्यादा की सीटें आने वाली हैं या किस तरह का परफॉर्मेंस?
जी बिल्कुल, देखिए, उत्तर प्रदेश के अंदर जिसको कयास लगाने हो वो लगा ले। मैं उत्तर प्रदेश को बहुत करीबी से देखा है, दो चुनाव तक, बूथ स्तर से लेकर उत्तर प्रदेश के राज्य के स्तर पर मैंने चुनाव लड़ा है, लड़ाया है। मैं उत्तर प्रदेश को बहुत नजदीक से देखता हूं। मेरा भरोसे के साथ मैं कहना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश में अभी हमारी तिहत्तर सीटें हैं, चौहत्तर हो सकती है, बहत्तर होने की कोई संभावना नहीं है। अभी सिर्फ तीन इकट्ठा हुए हैं, चार भी इकट्ठा हो जाए, मगर भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के अंदर 50 प्रतिशत की लड़ाई लड़ने जा रही है। 50 प्रतिशत वोट जब भारतीय जनता पार्टी प्राप्त करती है तो सामने कितने हैं और कितने इकट्ठा हुए हैं, इसके कोई मायने नहीं रह जाते।
ये ये चौहत्तरवा सीट क्या रायबरेली अमेठी से भी आ सकता है?
कोई भी आ सकता है। आज मैं इतना ही कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश की जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है और एक दमखम के साथ मोदी जी के साथ उत्तर प्रदेश की जनता खड़ी है।
लेकिन ये इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि कॉन्फिडेंस तो आप में भरपूर है सर, लेकिन इस वक्त जो चुनावी समीकरण वहां बने हैं, खास करके अगर गठबंधन की बात कर ले, जो सपा बसपा बुआ बबुआ का एक गठबंधन वहां पर हो रखा है, आंकड़े ऐसा नहीं लग रहा है कि ये जो आप तिहत्तर चौहत्तर की बात कर रहे हैं, आप पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है सर कि इस गठबंधन का कोई असर नहीं दिखेगा?
आपने शायद विधानसभा में भी सभी टेलीविजन की डिबेट्स को देखा होगा। जब सपा और कांग्रेस का गठबंधन हुआ तब इसी प्रकार की बातें की जाती थी कि दोनों की 240 होते, इनके प्रत, इतने प्रतिशत वोट कांग्रेस को मिले थे, इतने सपा को मिले थे, अब दोनों का योग हो जाएगा तो ये हो जाएगा, मगर हुआ कुछ नहीं, दोनों 40 के अंदर सिमट कर रह गए।
हम्म कौन से ऐसे दो राज्य हैं जहां आपको लग रहा है कि इस वक्त शायद बीजेपी को ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है, जहां शायद आंकड़े नहीं आएंगे?
मेहनत करने की तो पूरे देश में जरूरत है, हर सीट पर जरूरत है। हम कभी भी चुनाव को हल्के से नहीं लेते हैं। सजग होकर हर सीट पर 542 की 42 सीटों पर चाहे हम लड़ते हो, साथी लड़ते हो, एडी चेटी का जोर लगाकर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता परिश्रम की पराकाष्ठा कर कर इस चुनाव के मैदान में जा रहा है।
सर, लेकिन राज्य नहीं बता रहे हैं आप। ममता दीदी तो वहां बड़े दावे कर रही हैं पश्चिम बंगाल में कि एक सीट नहीं मिलेगी बीजेपी को। पश्चिम बंगाल थोड़ा मुश्किल लग रहा है, वहां रथ कुछ रुक रहा है।
देखिए, मैंने कई बार कहा है पश्चिम बंगाल,
तो इतने जो गठबंधन दलों को जो आप अपनी पार्टी में लेकर आ रहे हैं, और ये दूसरी जो मिलावट वाली गठबंधन है, लेकिन आपकी गठबंधन में मिलावट नहीं है, ये कैसे तय किया?
देखिए एक बात आप समझ कर चलिए कि बीजेपी सशक्त होने का ये मतलब नहीं है कि हमने शासक साथियों को छोड़ा है। उत्तर प्रदेश में हमारी पूर्ण बहुमत की सरकार है। दोनों छोटे-छोटे दल आज हमारे लिए साथ सरकार में साथी बने हैं। देश में पूर्ण बहुमत की सरकार है, सभी दलों को हमने सरकार में स्थान दिया है। हमने हमारे सिद्धांतों के साथ समझौता कर कर किसी को चुनावी साथी नहीं बनाया। जो आप जिस गठबंधन का उल्लेख कर रही हैं, विशेषकर सपा और बसपा का, पंद्रह साल तक एक दूसरे का न मुंह देखने वाले, न मंच शेयर करने वाले, एक दूसरे के नमस्ते लेने वाले लोग आज इकट्ठा होकर प्रधानमंत्री जी के खिलाफ एक कैंपेन कर रहे हैं, इसलिए इसकी गठबंधन की छवि महामिलावट की बनी।
एक निशान एक आप संविधान की बात करते आए हैं, लेकिन आपने ऐसे ऐसे पार्टियों से हाथ मिलाया सत्ता में आने के लिए, नागालैंड हो, त्रिपुरा हो, जो जिन पार्टियों ने अलगाववादी वाली राजनीति को आगे बढ़ाया है। तो वो एक गाना है ना, वो रासलीला और कि आप कुछ करते हैं, कोई और उसे कुछ और कहता है। यहाँ मिलावट है, लेकिन वहां आपकी विचारधारा या आपकी जो कोर कंसर्न्स हैं बीजेपी की, उनके साथ आप मिलावट नहीं कर रहे हैं। जब आप विपक्ष में भी बैठ सकते थे, आप कह सकते थे कि भाई हम नहीं हाथ मिलाएंगे पीडीपी के साथ में, क्या मजबूरी थी?
देखिए, त्रिपुरा में हमारे, हमें किसी से हाथ मिलाने की जरूरत नहीं, पूर्ण बहुमत की हमारी स्वतः की सरकार है। जहां तक नागालैंड का सवाल है, हमारे सरकार के अंदर वजूद के कारण ही आज नागालैंड मेन स्ट्रीम के अंदर आया है। त्रिपुरा के अंदर, नागालैंड के अंदर धीरे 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 जनमानस अलगाववाद की ओर से देश के अंदर एक रस होने की ओर आगे बढ़ रहा है। न केवल त्रिपुरा और नागालैंड, पूरे नॉर्थ ईस्ट के अंदर ये परिवर्तन देखने को मिल रहा है। आज नॉर्थ ईस्ट का सिनेरियो कंप्लीटली चेंज हुआ है, कहीं पर भी हथियारी ग्रुप नॉर्थ ईस्ट के अंदर एक्टिव नहीं है। मैं जरूर मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की बहुत बड़ी उपलब्धि है।
तो नॉर्थ ईस्ट में पूरी तरह से आपका परचम लहरेगा इस वक्त, आप जो दावे कर रहे हैं कि आपने जो बदलाव लेकर आए हैं आप?
नहीं मिलेगा क्या, मिल चुका है। 2014 में सभी जगह कांग्रेस की सरकारें थी, आज एक भी जगह कांग्रेस की सरकार नहीं है।
शिवसेना के साथ आपके जो सहयोगी दल हैं उनमें ऐसे ऐसे आपके मित्र हैं जो खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर सीधा निशाना साध देते हैं। विपक्ष के लोग ये करते हैं तो आप उनको देशद्रोही कहने लगते हैं, आप कहते हैं कि वो बाहर से आ रहे हैं। जब सामना में हो या संजय राउत हो या राजभर जी हो, ये लोग तमाम ऐसी तीखी तीखी तल्ख टिप्पणियां करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से तमाम सवालों पर, उसको लेकर भी फिर भी आप गठबंधन आपका जो है वो टिका हुआ है।
देखिए, आप लोग जो माने, हमारी सहिष्णुता बहुत व्यापक है, हमारी सहिष्णुता बहुत बड़ी है, टॉलरेंस भी बहुत बड़ी है, तो हम तो टॉलरेट करते ही है।
क्योंकि आप सबको साथ लेकर चल रहे हैं और अलाई, अलाइज की जरूरत भी पड़ेगी आपको लगता है, और अलाइज बनेंगे भी?
जी जरूर साथ लेकर चलते। कोई देखिए, मैंने अभी भी कहा, पहले भी कहा, आप कितना भी घुमा फिरा कर कह लीजिए, पूर्ण बहुमत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है, मगर सरकार एनडीए की बनेगी।
ये वंशवाद के मुद्दे पर अगर आपकी पार्टी में आप कहते हैं कि भाई हम तो वंशवाद को बढ़ावा नहीं देते, हम मेरिट है, जो दूसरे आपके सहयोगी दल वगैरह हैं, शिरोमणि अकाली दल, बाप बे, पिता बेटे बहू चला रहे हैं, आप दक्षिण भारत की पार्टियों को देख, आप महाराष्ट्र में खुद शिवसेना को देख ले, तो वहां क्या हो जाता है फिर, वहां वंशवाद का नारा क्या हो जाता है?
वंशवाद इसको कहते हैं कि एक ही परिवार से पार्टी के अध्यक्ष और प्रधानमंत्री बनना ऐसा तय हो जाए, इसको वंशवाद कहते हैं। हम जब वंशवाद की बात करते हैं तो मैं भारतीय जनता पार्टी की करता हूं।
मेरी साथियों ने पार्टी किस तरह से चलानी, ये इसके अंदर हमारा कोई दखल नहीं होता। हम इस प्रकार की दखल के साथ राजनीति नहीं, क्योंकि देश की जनता हम वंशवाद जिसको कहते हैं उसको समझ चुकी है, उसको मैंडेट भी दे चुकी।
सर, आप मेरी एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, यही बहुत बड़ी बात है। जो सो, सोनिया गांधी तो खैर प्रधानमंत्री नहीं बनी थी, उन्होंने मनमोहन सिंह को बना, बनाया, मतलब मनमोहन सिंह।
अरे सोनिया जी क्या है तो पांच पीढ़ी से वंशवाद चल रहा है। जवाहरलाल जी, इंदिरा जी, राजीव गांधी, पर्दे के पीछे से सोनिया गांधी, संजय गांधी बीच में से चले गए, अब राहुल गांधी, कोई नए गांधी आएंगे।
2014 का आप लोगों ने पूरा का पूरा कैंपेन प्लान बनाया, वो बड़ा पॉजिटिव सा था कि सबका साथ सबका विकास करेंगे, अच्छे दिन आएंगे, कई सारे वादे किए गए। इस बार के चुनाव का माहौल ऐसा लग रहा है कि उनकी बात नहीं की जा रही कि अच्छे दिन आ गए या नहीं। अब एक सिर्फ भय का माहौल, आतंक का माहौल, राष्ट्रीय सुरक्षा का माहौल, ये क्या वजह है?
देश की जनता को ये पूछ लीजिए कि आतंकवादियों में भय होना चाहिए या नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए।
हमारा मुद्दा है आतंकवादियों में भय होना चाहिए। हमारा मुद्दा है देश के अंदर जो टेरर फैलाते हैं उस पर भय होना चाहिए। हमारा मुद्दा है देश के दुश्मन है उनको देश के शासक से डर रखना चाहिए। ये चौदह में भी कहते हैं, कहते थे, आज भी कहते हैं और चौबीस में भी कहेंगे, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। जहां तक अच्छे दिन का सवाल है, स्मिता जी जरा आंख भी खोल दीजिए, नजरिया भी विस्तृत कर दीजिए। जिन सात करोड़ महिलाओं के घर में गैस गया है उनको जरूर लगता है कि अच्छे दिन आए हैं। जिन आठ करोड़ परिवारों में टॉयलेट गया है उनको जरूर लगता है कि अच्छे दिन आए हैं।
बेरोजगारी पर आखिर आप स्ट्राइक करेंगे या नहीं? क्या ये आपके मैनिफेस्टो का एक बड़ा मुद्दा होगा या नहीं? क्योंकि सारे सर्वेक्षण में बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा बनकर उभर रहा है लगातार।
बेरोजगारी के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बहुत काम किया है। 125 करोड़ के देश को सबको सरकारी नौकरी नहीं मिलती। देश में जब ढाई गुना गति से रोड बनते हैं तो रोजगारी जनरेट होती ही है, रोड बनते हैं तो रोजगारी जनरेट होती है। सवा दो गुना स्पीड से अगर रेल बढ़ती है तो रोजगारी बढ़ती ही है। एक लाख गांव को नेट से जोड़ा जाता है, केबल वहां तक पहुंचती है तो रोजगारी बढ़ती ही है। आठ, आठ करोड़ शौचालय बनते हैं तो रोजगारी बढ़ती।